हेलो गाईज वेलकम टू माई चैनल ट्यूटूरियल गुरू जी और गाईज मैं हूँ नाजू और आज की इस वीडियो में आप लोगों को बहुत-बहुत स्वागत है तो गाईज बहुत दिन से हमने यूटूम में वीडियो आपलोड नहीं कर पाए इस बज़े से क्योंकि मेरा 10-15 दिन पहले एक्सिडेंट हो गया था बहुत जबदस मतलब अच्छे तरी किसे में खड़ा भी नहीं हो पा रहा था इसलिए वीडियो भी नहीं अपलोड कर पाए इसलिए बहुत-बहुत मतलब माफी चाहता हूं उसके लिए मैं जो है पोस्ट भी डाला था यूट मेरे हाथ में दो कलार का रुमाल है एक तो ही येलो और दूसरा है ब्लू और इससे पहले भी हमने दो तिन रुमाल का बहुत ही इंट्रेस्टिंग मैजिक आप लोगो सिखाया है यूट्यूब में अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उस येलो कलर का मतलब सिंपल सा रुमाल देख सकते हैं मेरे हाथ में और कुछ भी नहीं है बिलकुल सिंपल सा और नॉर्मिल सा रुमाल अभी इसमें अगर मैं थोड़ा सा मैजिक करता हूं अच्छे तरीके से तो यह क्या होता है ना इसका कलर जो है चेंज हो जाता है तो तो और एक बार मैं आपको करके दिखाऊंगा यह देख लिए यह देखिए अभी कलर चेंज नहीं हो आभी हो जाएगा देखिए इसमें फोला सा और मैजिक करते हैं गिली गिली चुप अभी समय मैजिक करता है फिर से यह जो है इसका कलर चेंज हो जाएगा तो देख सकते हैं यहां पर फिर से इसका कलर जो है चेंज हो गया है और यह मैजिक बहुत ही इंट्रेस्टेंग मैजिक है इस मैजिक को आप टेज में रोड में कहीं पर भी आपने दोस्त के साथ फैमिली के साथ दिखा सकते हैं तो चलिए गाइस आप मैजिक को किस तरीके से क्या जाता है है आप सिखाने से पहले जली बाद मैं लोग उससे कहना चाहूंगा अगर इस मैजिक को खरीदना चाहते हैं ड evaluating अब तो इस तरीके मैजिक आईटिम खरीदना चाहते है तो इस वीडियो की मतलब मेरा भाई रहाता है उसके साथ आप बात कर सकते हैं अगर आपको वेबसाइट चेक करना नहीं आता तो आप उस नम्बार पे भी कॉल कर सकते हैं मेरे भाई के साथ आपका बात हो जाएगा तो चलिए आप सिखाते हैं इस मैजिकों किस तरीके से क्या जाता है तो गैस देखें अबी जव आपको दिखाया था सबसे पहले एнуться एक यहलो कलर का रूमाल, तो गैस इसमें मैजिक कैसे आहले आपको बता आए तो इस सब्सक्राइआ आप बिल्कुल प्पके हुआ सब चाहे तो इस तरीके से नहीं कराते हैं इसमें पूरा होता है जासे कि छोड़ता नहीं कभी भी इसको इसते से पकर रखता हूं तो इस तरह के सा दिखायेंगे तो और दूसरा नहीं होगा चलिए मैं दिखाता हूंbak किस तरीक दो फिंगर की बिल्कूल बीच मैं इसको रख़ देता हूं यहां पर ईक डिंग होता है ठिक हैं गोला सा यह अप अब यहाँ पाgeschक्रों धिल्ह को रेकिन दिया जाता हूं तब इस दो उंगलिष प्रोफ के पका लेता हूं और भीरे धिरे निचे की तो क्या होता है यह लगता है कि धीरेधीन हो रहा है लेकिन यह कि दर बाइक को निकिल रहा है अभी यह जू अंदर जा रहा है और यह वाला बाहर हो रहा है मतलब पहलो को और ग्रीन को एक साथ double मतलब रखा गया है और यह अलग यह अलग रखा गया है अच्छे तरीके से देख लीजे यह इसका अंदार चला जाता है और दिखाता हूं इसके बाद में सिकना दिखाने का वह भी बताऊंगा यह देखें देख सकते हैं यह बाहर होता है ठीक इस तो गाई सबसे पहले आपको इस तरीके से पकरना है और इस तरीके से रुमाल को इस हाद में पकरना है ऐसे इस उंगली से आपको इस तरीके से पकर लेना है यह दो उंगली आपको खाली रखना है इसको पकरने के लिए आप यह से भी दिखा सकते हैं और नहीं तो ऐसे भी द जल्दी इस तरीके से हिलाते में नीचे की तरब खीच लेता हूं। तो आपको देखने में लगता है कि इसका कलर चेंज हो रहा है। लेकिन इसका कलर चेंज नहीं होता है। बहुत ही इंट्रस्टिंग मैजिक है। अच्छे से आप कॉल कर सकते हैं और नहीं तहां हमारा वाइपसाइच चेक कर सकते हैं तो गईस से लिए इतना ही फिर एक नीए वीडियो के साथ मुलाकात होगा तब ते के लिए नमस्ते जा हिंद जा भारत